ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर्मिंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल ये राशिफले 30 अपरेल 2023 रईवार का दिन है वैशाक महा के शुकलबक्ष की डश्मीत थी है मघा नामक नक्षत्र होगा तथा सिंग रासी में चंदरमा बिराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिसा में होगे इसलिए पश्चिम दिसा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस्पश्चिम दिसा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो पान खाकर के यात्रा आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो किशाम को साड़े चार बजे से शुरू हो करके छे बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक कारिक्रम आपको संपन नहीं करना चाहिए क्योंकि राहुकाल के दोरान कोई भी शुब या मांगलिक कारिक्रम संपादित नहीं किया जाता है हाला कि राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्षेतर के पंचांग अथवा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरिदेव जो की मेश रासी में वहीं चंद्रमा की दि हम बात करें तो सिंग रासी में मंगल ग्रह मिथुन राशी में बुद्ध ग्रह मेश रासी में देव गुरु ब्रहस पती जो की मेश रासी में शुक्र गरह ब्रसब रासी में, शनिदेव कुम्ब राशी में, राहु गरह मेस रासी में तथा केटु गरह तुला राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश, मिथुन, सिंग, तुला, धनु एवं मीन ये छे राशियां सबसे दिख भागिशा लेने वाली है कारिक्षतर में उन्नती और प्रगती के उत्ताम अउसर इनको प्राप्त हो सकते हैं धनलाप के साथ नई जिम्मेदारी नया काम इनको प्राप्त हो सकता है इसके अलावा जो भी काम इनके द्वारा किया जाएगा उसमें भी इनको फाइदा ही फाइदा प्राप्त होगा घर परिवार में खुशियों का आगमन होगा और जो भी इनके द्वारा नया व्यापार या नया रोजगार सुरू किया जाएगा उसमें भी इनको अधिक से अधिक लाप प्राप्त होगा अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फिल पताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंत तक जरू देखिएगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी ही पिछले कुछ समय से किसी के साथ चल रहे हैं खराप संबंदों में सुधार आएगा घर की सुक्स्विधाओं संबंदी कारियों में आपका विशेस योगदान रहेगा इस समय आर्थिक इस्तिती उचित बनी रहेगी भविश्य शंबंदी निवेश के लिए समय और दिन उत्तम है संतान से संबंदित कुस कारियों में आपका धन खर्च होगा खर्च की अधिक्टा हो सकती है अपनी भावक्ता जैसे स्वभाव पर नियंत्र रखे अन्यता कुछ लोग आपका गलत फाइदा उठा सकते हैं दो पहर के पश्चाट ग्रहस्तितियां कुछ विपरित होगी तथा मन में कुछ नकारत्म विचार भी आएंगे जो आपको परिशान करेंगे इस समय अपने व्यवसाय में सिर्फ वर्तमान गतिविद्यों पर आपको ध्यान देना चाहिए महनत और लगन से कारी किया गया तो आपको निश्चय ही लाप प्रसिद्ध होगा और उपाय के रूप में चट के ऊपर पक्षियों को दाने डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की इस समय कुछ धार्मिक, सामाजिक था, अन्य, कारियों के प्रती आपका विशेस योगदान रहेगा आपको एक नई पहचान प्राप्त होगी किसी पारिवारिक मुद्धे में भी आपकी विशेस उपस्तिती रहेगी इस समय परिष्टितियों में सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिलेगा समय का सदुप्योग आपको करना चाहिए ध्यान रखे कि किसी नजदी की रिस्तिदार की वज़े से धन हानी संभाव होगी लें देन करते समय लापरवाही बिलकुल न करे घर के बुजुर्गों के स्वास्त का विशेज ध्यान रखे या समय किसी भी यात्रा करने के लिए उचित नहीं है करिक्षत्र में आई के सादनों में ब्रद्धी होगी इसके सांथी खर्च भी आपके बढ़ सकते हैं अब हम बात करते हैं मितुन राशी की आपका अधिक्तम समय अपने व्यक्तितों को और अधिक बहतर बनाने में व्यतित होगा विध्यारतियों को विध्या या सिक्षा के अनुरूप कोई न कोई नोकरी मिलने से उनकी चिंताएं दूर हो जाएगी धार मकार्म तथा अध्यात में गती विधियों में आपकी रूची बढ़ेगी इस समय धन के लेंडन संबंदी कोई नुकसान होने की स्थितियां बन रहे है जिसकी वजह से स्वभाव में चिर्चड़ा पन रहेगा आपकी अधिकार पूर्ण वानी दूसरों को नाराज कर सकती है अपने स्वभाव को सहज वन नरम बना करके आपको रखना चाहिए आज कोई भी नया काम शुरू न करे तो ही बेतर है क्योंकि इस समय कोई भी महत्वपुर्ण इनरने गलत होने की वजह से नुकसान हो सकता है बहतर होगा कि वर्तमान परिसितियों पर ध्यान दे नुक्री पिशा वेक्तियों को काम की अधिकता की वजह से और टाइम भी करना पड़ेगा उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में चावल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका बाडामी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आज परिवार के साथ साथ आप कोई ऐसा काम भी करेंगे जैसे आपको आगे चल करके फाइदा होगा खरिदधारी होगी समय अच्छे से वितित होगा सभी सदस्यों के बीच हास परिहास तथा मनुरंजन भरा वातावरन रहेगा परिवारत था व्यवसाय के बीच बहतर तालमेल बना कर रखेंगे व्यस्तता के बावजूद सभी कार्य सहज तरीके से पूरे हो जाएंगे परंतु अपने विरोधियों की गटी विदियों को नजर अंदाज न करे आप किसी शड्यंत्र या गलत फेमी के शिकार भी हो सकते हैं किसी रिस्तदार या मित्र से कुछ कहा सुनी हो सकती है मन आपका व्यतित हो सकता है उपाई के रूप में भोजन के बाद मीथी वस्तु खाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की आपका प्रभावस्वाली तथा महत्वपूर्ण लोगों के बीच में कुछ समय व्यतीत करना आपके आत्मबलव कारिक्षमता में और अधिक व्रद्धी करेगा आपकी वाणी दूसरों के ऊपर एक छाप छोड़ेगी सामाजिक शत्र में आपके संपर्क का दाइरा बढ़ेगा कभी कभी ऐसा प्रतीत होगा कि भाग्या आपका सांत नहीं दे रहा है जिसकी वज़े से आपके आत्मश्वास में कुछ कमी आ सकती है परंतु मनन करे कि आपको मैसूस होगा कि यह सिर्फ आपका वहम है लाभ के सुरोत कुछ कम रहेंगे मशीनरी खनपान से संबंदित व्यवसाय में बहतर आपको फाइदा होने का योग बन रहा है उपाई के रूप में घर के मंदिर में पीला फूल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की आपके उत्तम व्यक्तित तथा प्रभाव साली वानी के प्रभाव से सामाजिक और पारिवारिक शेत्र में आपका रुत्बा बढ़ेगा आपका सम्मान बढ़ेगा आपके कुछ महत्युपून लोगों से संपर्क घनिष्ट होंगे दोस्तों तथा रिस्तेदारों के साथ मेल मिलाप से खुशी आपको महसूस होगी अपने आपको तरो ताजा आप महसूस करेंगे कुछ व्यक्तिकत कारियों के साथ आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की दिन की शुरुबात बहुत ही सुखद रहेगी आपके सभी सोचे समझे काम शांति पूर्ण तरीके से निपड जाएंगे तथा आपका विनम्र स्वभाव लोग भी लग सकता है इसलिए इस समय बहुती समझदारी से काम लेने की आउशकता है घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलाहा पर आपको अमल करना चाहिए आज अपनी उर्जा सकारत्मक कारियों में लगाएं धनलाब होगा रुका हुआ पैसा भी आपको प्राप्त होगा और पच्चों के भविष्य को लेकर कुछ योजनाएं बनेगी तथा निवेश संबंदी कारियों में आपकी दिल चस्पी रहेगी दिल की बजाए दिमाग से काम करें हिम्मत और साहस के बल पर असंभव कारी भी आसानी से संभव हो जाएंगे भाउकता में आकर कोई भी गलत नेरनाय ना करें किसी नजदी की रिस्तिदार से मामूली बात पर वैचारिक मदभेद हो सकते हैं इसके कारण संबंदों में खटास उत्पन हो सकती है कोई भी बाहरी व्यक्ति आपकी भाउनाओं का गलत फाइदा उठा सकता है इस समय अत्याधिक सचेत रहने की आपके ल अब हम बात करते हैं धनुराशी की आर्थी की सिती बहतर रहेगी रुका हुआ या उधार दिया पैसा वापस मिलने से राहत मिलेगी तथा अपनी व्यभार कुशलता द्वारा किसी भी प्रकार का काम निकालने में आप सक्षम रहेंगे किसी नजदी की व्यक्ति के घर जा जबी बना करके रखना चाहिए उपाई के रूप में लाल कुंकुम का तिलक लगाना आपके लिए शुपलदाई स्ाबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ हो गा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आप अपनी योजना किसी भी सुखत समाचार प्राप्त होगा जिससे घर परिवार में खुशियों का आगमन होगा और जो भी सूचना आपको मिले उससे नजर अंदाज न करे आपके लिए वह फाइदेबन साबित होगी उपाई के रूप में काले तिल गाय को खिलाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं कुम्ब राशी की आज हास परिहास तथा मनोरंजन संबंधी कारियों में आपका समय व्यर्टीत होने से स्वयम को हलका फुलका और उर्जावान महसूस करेंगे घर की ज चिंता हो सकती है और उपाई के रूप में देवी जी के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुपलताई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका हारा होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज आपको अपनी छुपी प्रतिभा वक्षमता को निखारने का अउसर प्राप्त होगा समाज में आपकी किसी विशेस उपलब्धी को लेकर के चर्चाएं रहेगी जिसे मन में उमंग वरी रहेगी किसी महत्पूल यात्रा का योग बन रहा है और उपाई के रूप में माता लक्षमी जी को पिला फ पाग इशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंड करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लिज